स्वागत है आप सभी का दोस्तों फिर से Global Talks में। मेरा नाम है गौरव। सो दोस्तों, हाल ही के समय में डॉक्टर एस जयशंकर का एक वीडियो क्लिप बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। दरअसल वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं और उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ना एक जर्नलिस्ट उनसे सवाल पूछता है कि जो हाल ही में sco समिट जो होने वाला है गोवा में और उसमें pakistan के फॉरेन मिनिस्टर Bilawal Bhutto आने वाले हैं, तो क्या उनके आने के बाद india और pakistan इन दोनों के क्या फॉरेन मिनिस्टर्स के जरिए india और pakistan की दोस्ती कहीं ना कहीं आने वाले टाइम पे सुधरेगी? मतलब उनका सवाल सारा का सारा यही था कि वो आएंगे india में तो क्या इससे कहीं ना कहीं दोनों की दोस्ती में फ़र्क पड़ेगा? देखो, sco समिट अपने आप में एक बहुत बड़ी समिट होती है। दरअसल इसमें एशिया के सारे के सारे तकरीबन देश होते हैं, चाहे चाइना, pakistan, तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान, india और भी दो तीन देश होते हैं। और ऐसा तकरीबन बारह साल बाद होगा कि कोई pakistan का फॉरेन मिनिस्टर जो है india का विजिट करेगा। सोचिए बारह साल बाद ऐसा कोई होगा। और उस फॉरेन मिनिस्टर के लिए एस जयशंकर क्या जवाब देते हैं उस मीडिया वाले को? दरअसल एस जयशंकर बोलते हैं कि ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा कि हम india और pakistan इन दोनों की दोस्ती करा सके, क्योंकि उनकी तरफ से हमेशा क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म होता रहता है। और एक क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म की कब की बात कर रहे हैं? पुंछ की बात कर रहे हैं। आपको याद होगा कि हाल ही में पुंछ में एक हमला हुआ है और उस हमले का सीधा-सीधा संकेत pakistan में रहने वाले टेररिस्ट हुआ है। और उस हमले में तकरीबन हमारे पाँच से ज़्यादा जवान शहीद हुए हैं। और ये अकेला पुंछ का हमला नहीं था, चाहे पुलवामा का हमला हो, चाहे काफ़ी सारे ऐसे हमले हुए हैं जो pakistan के आतंकवादियों से कहीं ना कहीं लिंक हुए हैं। तो उसी के रिप्लाई में एस जयशंकर ने बोला है कि बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि एक ऐसे देश के साथ दोस्ती करना जो हमेशा क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म करता रहता है। अब देखो, ऐसा नहीं है कि डॉक्टर एस जयशंकर और Bilawal Bhutto कभी आमने सामने पहले आए नहीं है। ये काफ़ी सारे मीटिंग्स में sco की इससे पहले जो मीटिंग्स हुई है उससे भी काफ़ी सारी अलग-अलग मीटिंग हुई है, चाहे यूएन में हो चाहे अलग-अलग जगह पे हो, ये दोनों सामने आए हैं। लेकिन इन दोनों ने एक दूसरे को हमेशा से इग्नोर किया है। लेकिन अब ये एक ऐसी सिचुएशन है कि जब फॉरेन मिनिस्टर गोवा आएंगे, जब अपने देश में आएंगे, तो एस जयशंकर को उनका साथ तो देना ही पड़ेगा, उनसे हाथ मिलाना पड़ेगा, उनसे बातें करनी पड़ेगी। और उससे पहले एस जयशंकर ये ऐसा बयान दे देते हैं, तो क्या इससे हो सकता है कि इफेक्ट हो उनकी ट्रिप, ट्रिप पे जो आने वाला है? क्योंकि हो सकता है कि आने वाले वक्त पे वो कैंसिल भी कर दे ये बयान सुन के। क्योंकि हाल ही में आपको याद होगा कि pakistan के डिफेंस मिनिस्टर जो है वो भी india आने वाले थे, लेकिन india आते आते उनका ट्रिप जो है कैंसिल हो गया। अब ऐसा हो भी सकता है कि pakistan का भी ट्रिप जो है कैंसिल हो जाए, लेकिन pakistan जो ट्रिप कैंसिल करेगा मुझे तो लगता नहीं कि ट्रिप कैंसिल करेगा, क्योंकि pakistan के आज के हालात आपको पता ही है। उसे ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत है कि दूसरे देशों का संबंध अच्छे करे जाए, दूसरे देशों से ट्रेड की ज़्यादा बात किया जाए। और मैंने आपको पहले बताया था कि sco समिट है ही इसी का, है ही इसी के लिए, ताकि एशियन कंट्रीज़ में ट्रेड और इन्वायरमेंटल चीज़ें और भी काफ़ी सारी चीज़ों के लिए ऊपर, फाइनेंशियल के ऊपर बात की जाए। और Bilawal Bhutto का एस जयशंकर से मिलना इसलिए भी ज़्यादा इंटरेस्टेड है क्योंकि आपको कुछ समय पहले याद होगा कि इन्होंने यूएन में एक बयान दिया था हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी के लिए। उन्होंने ये बोला था कि प्रधानमंत्री मोदी वो एक कसाई है 2002 के जो गुजरात दंगे हुए थे। अब सोचिए किसी देश के फॉरेन मिनिस्टर से ऐसी बात अच्छी लगती है, मतलब आप किसी देश के प्रधानमंत्री को, मतलब एक फॉरेन मिनिस्टर भी एक देश का रिप्रेजेंटेटिव होता है। अब हर चीज़ों के लिए प्रधानमंत्री तो आगे आता नहीं है, वो हमेशा फॉरेन मिनिस्टर को आगे कर देता है जब भी उसे किसी और देश को कोई अपना बयान देना होता है। वो कभी भी आपने देखा होगा कि दो प्रधानमंत्री एक दूसरे को कभी नहीं बोलते। कभी आपने देखा कभी दो प्रधानमंत्री एक दूसरे को बयान दे रहे? नहीं, हमेशा वो अपने फॉरेन मिनिस्टर जो आगे कर देते हैं। कभी आपने देखा चाइना का फॉरेन मिनिस्टर हमेशा आगे आता है, कभी शी जिनपिंग आगे नहीं बोलता। यहाँ से इंडिया की तरफ से भी कभी प्रधानमंत्री मोदी नहीं जाते, उनके लिए भी यहाँ से एस जयशंकर जाते हैं। तो दोनों के फॉरेन मिनिस्टर बात करते हैं और ये पूरी दुनिया के ऐसी होता है। जैसे आपको याद होगा कि रशिया के फॉरेन मिनिस्टर इंडिया के बारे में बहुत कुछ बोल रहे होते हैं, मतलब बोलने के लिए तो उन्हें पुतिन नहीं बोला होगा, लेकिन वो भी बोल रहे होते हैं। अब आप बताइए कि क्या कोई लॉजिकल बात है कि आप किसी देश के प्रधानमंत्री के बारे में ऐसी ऐसी बातें बोले कि वो 2002 के गुजरात दंगों का कसाई है एंड ऑल दैट, क्योंकि आप एक देश के रिप्रेजेंटेटिव है, प्रधानमंत्री की बात नहीं, बात जो होती है आपकी बात ही मानी जाती है कि जो आप बोल रहे हो, लेकिन शब्द जो है आपके प्रधानमंत्री के हैं। और जब Bilawal Bhutto ने ये बात कही थी ना, तो हमारे देश में बहुत जगह पर हंगामा भी हुआ था, बहुत जगह पर हंगामा भी मचा था, बहुत जगह पर इसके पोस्टर भी जलाए गए थे इनके, और Bilawal Bhutto से माफ़ी मांगने की भी बात की गई थी। और पूरे देश भर में कई लोगों ने इनका विरोध भी किया था। और आने वाली जो इनकी समिट है ना, ये इंडिया पर आने वाले हैं, और इंडिया पे आने के लिए भी बहुत लोगों ने इनका विरोध किया था कि इन्हें इंडिया नहीं आने देना चाहिए, क्योंकि जो उन्होंने बयान दिया, अगर वो कहीं pakistan में देते, कहीं और देते, तब भी वो कोई लॉजिकली लगता, लेकिन वो बयान उन्होंने यूनाइटेड नेशन में दिया है। सोचिए, जहाँ पर तकरीबन दुनिया का हर देश रजिस्टर है, दुनिया का हर देश आता है, वहाँ की जो न्यूज़ होती है पूरी दुनिया में जाती है, और वहाँ जाके आप किसी और देश के प्रमुख को आप इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हो, तो ये देखना भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा जब वो आएंगे हमारे इंडिया में तो उनका स्वागत किस तरीके से होता है, क्या कुछ और तरीके से हो सकता है, एस जयशंकर उन्हें किस तरीके से बात करता है या वो किस तरीके से एस जयशंकर से बात करते हैं, क्या उनकी मुलाकात देश के प्रधानमंत्री मोदी से भी होगी। और तो उम्मीद मैं ये करता हूँ कि ऐसी समिट में जब Bilawal Bhutto आए तो इस तरीके के बचकाने बयान ना दे जो कि उन्होंने यूनाइटेड नेशन में दिए थे, क्योंकि बयानबाजी करने से ज़्यादा अच्छा है कि pakistan अपने देश को देखे। इस टाइम अपना देश का उनका फॉरेन रिजर्व तकरीबन चार बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा नीचे गिर चुका है, देश की करेंसी बहुत ज़्यादा आगे बढ़ चुकी है, बहुत ज़्यादा डिवैल्यूड हो चुकी है as compare to the dollar, कर्जा बढ़ता जा रहा है और भी काफ़ी सारी दिक्कतें हैं, इन्फ्लेशन है, आटे की दिक्कत है और भी काफ़ी सारी जो दिक्कतें हैं। तो pakistan को इस बार sco समिट में अपना ईगो थोड़ा साइड में रखना चाहिए और एक्चुअली में अपने इशू को उठाना चाहिए कि वाकई में जो sco समिट में जो इश्यूज़ हैं, जो sco समिट बनाई गई है, उन्हीं मुद्दों के ऊपर बात की जाए। क्योंकि जब भी Bilawal Bhutto को ये बात करने का मौका मिला, चाहे यूनाइटेड नेशन में, चाहे अलग अलग संस्थाओं में तो हमेशा उन्होंने ज़्यादातर कश्मीर का ही इशू उठाया है कि कश्मीर में ऐसा होता है, कश्मीर में वैसा होता है। जबकि रियलिटी ऐसी है नहीं। कश्मीर में आज के समय पर दुबई, यूएई काफ़ी बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट आ रही है। इंडिया का फिफ्थ सबसे लार्जेस्ट मॉल वहाँ पर खुलने वाला है, चेनाब ब्रिज, और भी कह रहे हैं कि दिसंबर तक जो है वंदे भारत ट्रेन भी वहाँ चलने वाली है। तो अब इस बेसिस पे तो नहीं बोल सकते कि कश्मीर में जुर्म हो रहा है, क्योंकि दुनिया आज के टाइम ग्लोबलाइजेशन में पूरी दुनिया को खबर रहती है कि कौन से देश में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। और इंडिया को भी ना इस चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखना होगा कि जो sco समिट है ना, ये बहुत अच्छे से हो मतलब बिल्कुल स्मूथली तरीके से सब अपने अच्छे से बातचीत करके लिख ले, क्योंकि आने वाले वक्त पे जी ट्वेंटी की मीटिंग है और ये जी ट्वेंटी आपको पता है कि दुनिया के सबसे ट्वेंटी पावरफुल देशों की एक मीटिंग है, जिसमें तकरीबन अस्सी परसेंट अस्सी परसेंट जिनका जीडीपी है इस दुनिया में, वो सारे के सारे देश इंडिया आने वाले हैं। और कहीं ना कहीं ये सारे जी ट्वेंटी देश जो है sco समिट को भी कहीं ना कहीं फॉलो करेंगे। बेशक वो वहाँ आके ना करें, लेकिन कहीं ना कहीं खबरों के थ्रू, न्यूज़ आर्टिकल के थ्रू उसे फॉलो करेंगे। और फॉलो क्यों करेंगे? क्योंकि इस टाइम इंडिया, चाइना, रशिया ये तीन देश एक साथ आएंगे, क्योंकि और ये तीन देश जब एक साथ आएंगे तो पूरी दुनिया की नज़र उस टाइम उस देश में रहेगी। और जब ये मीटिंग होगी ना तो कहीं ना कहीं ना इंडिया को अपने इश्यूज भी उठाने चाहिए जो चाइना के साथ चल रहे हैं बॉर्डर इश्यूज़ में, चाहे तवांग में हो, चाहे डोकलाम में हो, चाहे वो जम्मू कश्मीर के लद्दाख में हो, पैंगोंग लेक के पास हो, तो ये सारे इश्यूज़ भी sco समिट में उठाने ज़रूर चाहिए, चाहे sco समिट है चाहे जी ट्वेंटी समिट हो, इन दोनों में चाइना के इश्यूज उठाने बहुत बड़े हैं। और pakistan से आया हुआ टेररिज्म, चाहे इसकी वजह से हमारे देश में पुंछ की तरफ से जो है आतंकवादी हमले हुए हो, चाहे पुलवामा में हुए हो, तो ये भी उठाने बहुत ज़रूरी है। इंडिया को, इंडिया पे इश्यूज़ बहुत सारे हैं जो कि बॉर्डर रिलेटेड है, टेररिज्म टेररिज्म रिलेटेड है, तो इंडिया को इन दो तीन इश्यूज़ पे बहुत ज़्यादा फोकस करना चाहिए। क्लाइमेट चेंज ये सब भी होना चाहिए, लेकिन तवांग और क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म इन दोनों के ऊपर भी इंडिया का बहुत ज़्यादा फोकस होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी को वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और इसी तरीके की जियो पॉलिटिकल न्यूज़ से अपडेट रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।